राम राम जी सभी भाइयों को। कुश्ती जगत का अपडेट दे दूं जरा। कल ये खबर आई थी कल सुबह सुबह कि परसों रात को छत्रसाल स्टेडियम में एक स्टूडेंट ने, एक पहलवान ने एक कोच साहब के सिर में कुंडी डंडा जो होता है ना, जिसमें बादाम रगड़ते हैं, वो बादाम रगड़ने वाला जो डंडा होता है वो काफी भारी होता है, बड़ा होता है, इतना मोटा होता है। वो डंडे से कोच साहब के सिर में कम से कम बीस डंडे मारे होंगे। चालीस टांके आए हैं कोच साहब के। अब डंडे तो कौन गिन रहा था वहां पे। मुंह और सिर पे गंभीर चोटें हैं। बात ये हुई थी कि कोच साहब जो है प्रैक्टिस करा रहे थे मैट पे, और वो लड़का जो है वो जोर कर रहा था, तो उसका फादर भी साथ में ही बैठा था। तो कोच साहब ने वहीं पे फादर के सामने ही लड़के को डांटा, बोला तू कायदे से पहलवानी कर ले, तू सीरियस नहीं है। और अब उसके बाप को बोला भाई इसको समझाओ अपने बेटे को। उसके बाद रात को उस बेटे को पता नहीं क्या भूत सवार हुआ कि वो कोच साहब के कमरे में घुस गया और कोच साहब पे उसने जानलेवा हमला कर दिया और सिर सिर पे मारे हैं और शरीर में कहीं और नहीं मारा है। खैर साहब, अब हंगामा जो मचना ही था, तो रात को कोच साहब के यहाँ ले गए, वहां अस्पताल में ले गए, वहां चालीस टाके आए बताए। कोच साहब का लड़का भी ठाडा पहलवान है, सत्तानवे केजीज में कैडेट और जूनियर लेवल का अच्छा लड़का है, वर्ल्ड कैडेट का मेडलिस्ट है, अच्छा पहलवान है, बच्चा है अभी, वो भी साथ में था। वो उसने पकड़ने की कोशिश की, खैर वो मौके पे नहीं पकड़ा गया, भाग गया, क्योंकि ये लोग गहरी नींद में सो रहे थे, सोते हुए पे हमला हुआ है, ये भी और खबर है। हाँ जी, अब ऐसे में क्या होना चाहिए? कोच साहब की वाइफ अड़ गई, मैं तो FIR करूंगी। तो इस सेंटर पे दो लोगों का नाजायज अनैतिक कब्जा है। एक तो जेल में है, दूसरा वो टोप्याला, वो पंद्रह दिन में एक बार आता है, फिर कहता है पर अखाड़े का मालिक मैं हूं। जब भी कोई सेंटर पे मेडल आता है तो वो उसका क्लेम करने सबसे पहले अखाड़े में आके खड़ा हो जाता है, मैं हूं जी, मन मैं इस तक घी खवाया करता था, जब आया है मेडल, मुल्तानी मारनी मन ने सिखाई है। खैर साहब, जबकि इसने रिटायर होने में कई दस साल हो गए, पर अब भी इसका कब्जा अखाड़े पे बरकरार है, जबकि यह सरकारी संस्था है। फिर यो और इसका वो जेल वाला दामाद, ये दोनों मंड गए कि FIR नहीं होगी, और उस कोच को बेचारे को जो पीड़ित था उसको तरह तरह से विभिन्न तरीकों से डराया, धमकाया, समझाया, बुझाया, जो भी कर सकते थे वो किया जाने लग गया। कल देर शाम को ये रात को खबर आई कि जी अंत में पीड़ित कोच इस दबाव में झुक गया और उसने FIR नहीं कराई या उसको FIR नहीं कराने दी गई। अब बात यह है सर कि ये आखिर छत्रसाल स्टेडियम में हो क्यों रहा है? तो जब मैंने अंदर की बातें और पहलवानों से, कोचेस से, कुश्ती के जानकारों से पता लगाई, उसने बोला जी उस कुश्ती सेंटर पे इन दोनों ससुर दामाद का नाजायज कब्जा, प्रभुत्व है ना, प्रभुत्व कायम करने के लिए, प्रभाव कायम रखने के लिए इन्होंने 25, 30, 40 ऐसे लड़के छोड़ रखे हैं जो वहां पे किसी को न तो टिकने देंगे, न सरवाइव करने देंगे, न वह वहां कोई किसी किस्म की व्यवस्था बनाने देंगे। ये जो लड़का था ये उनमें से ही एक है। 25, 30, 40, 30, 40 हैं ऐसे जो न तो पहलवानी करते न किसी को करने देते। जितनी भी किस्म की गुंडागर्दी हो सकती है वहां हो रही थी। अरे भाई आप देखो ना कि एक कोच जो प्रैक्टिस करा रहा है उसके, उसको जानलेवा, जान से मार देने की कोशिश एक स्टूडेंट कर रहा है और फिर उसको बचाने के लिए पूरा ये अजगर और मगरमच्छ का पूरा इकोसिस्टम कूद पड़ता है। इसको आप क्या कहेंगे? खैर साहब, कल ही ये शाम को ये समाचार आई कि वहां पे एक कोई नए डिप्टी डायरेक्टर आए हैं, मिस्टर मनीष जैन। मनीष जैन ने सुओ मोटो कॉग्निजेंस लेते हुए सबसे पहला काम तो ये किया कि अखाड़ा खाली करवा दिया। सारे पहलवानों को बोल दिया अपना सामान उठाओ और घर जाओ, फिर हम देखेंगे इस अखाड़े को कैसे चलाना है, चलाना है कि नहीं चलाना है, क्या करना है इसका। अब जब ये समाचार आया तो एक बार तो समझ में आया कि चलो somebody is there who can take a decision, जो कि समस्या की गंभीरता को समझ रहा है और उसने कोई एक्शन तो लिया कम से कम।
जैसे कि मैंने अपने कल के वीडियो में भी कहा था, भैया जो खेती बागवानी है ना, बाड़ी बागवानी, उसमें जब तक आप अपने हाथ में खुरपा नहीं रखोगे और जब तक प्रूनिंग नहीं करोगे, वीडिंग आउट नहीं करोगे, जो झाड़ झंखाड़ अन, अनुपयोगी या अनुत्पादक जो झाड़ झंखाड़ उगाते हैं, यदि उनकी साफ सफाई नहीं करेंगे तो बाग बगीचे का सत्यानाश हो जाएगा। और ऐसे झाड़ झंखाड़ दुनिया की हर संस्था में पैदा होते हैं और हर दुनिया की हर संस्था अपनी साफ सफाई का एक मैकेनिज्म, एक सिस्टम बनाती है। हर अखाड़े में इस प्रकार के, हर सेंटर पे इस प्रकार की झाड़ झंखाड़ पैदा होती है और हर संस्था में उसकी साफ सफाई का सिस्टम होता है। छत्रसाल स्टेडियम में तो इस प्रकार की जो झाड़ झंखाड़ है ना, इसको बाकायदा पैदा किया गया, रोपा गया है, उसको बाकायदा संरक्षण दिया जाता है। और ये मतलब क्रिमिनल एलिमेंट पर कार्यवाही न करना, इतनी बड़ी घटना होने के बाद भी उसको बचा लेना, क्या कहेंगे आप इससे सब? और ये काम वो कर रहा है जो इस संस्था का मालिक बनने का दावा करता है। विडंबना देखिए, उस संस्था में चार पांच कोचेस और भी हैं, वो सब मुंह पे दही जमा के बैठे हैं, चुप बैठे हैं, ना ना कुछ बोलना नहीं। पूरे कुश्ती जगत से आप एक भी, एक सिंगल आवाज बता दो कि किसी ने इस घटना पे मुंह खोला हो तो। अच्छा, क्यों नहीं बोलते भाई लोग? किसकी नजरों में भला बनना चाहते हैं? मतलब कुश्ती से बुराई मोल ले लेंगे जो जो हमारी मां है, पर कुछ गंदे घटिया लोगों की गुड बुक्स में बने रहेंगे। कहते अब इतना आत्मबल सब में नहीं होता, मेरे जितना नहीं होता, हर आदमी नहीं बोल सकता। तो अब साहब डिप्टी डायरेक्टर जो है एजुकेशन डिपार्टमेंट के छत्रसाल स्टेडियम में, उन्होंने कल अखाड़ा खाली करा दिया और सारे कमरों में ताले लगवा दिए। सिर्फ दो तीन लड़के जो ये ओलंपिक क्वालिफायर में जा रहे हैं ना, अमन सहरावत, रवि दहिया और ये बजरंग, सॉरी ये दीपक पूनिया टाइप दो तीन चार लड़के, बस वही है।
अच्छा, अब फाइनली क्या होगा? सरकारी संस्था है, लीपा पोती हो ही गई है। कल ना पंद्रह दिन बाद, एक महीने बाद, चुनाव बाद फिर बढ़ जाएंगे उसमें। एक जो एक अफसर जिसने कि इतना कड़ा डिसीजन लिया कि अखाड़ा ही खाली करवा दिया, उसका उद्देश्य था साफ सफाई कि अब जब नए लड़के रखेंगे तो सोच समझ के रखेंगे, पर कौन रखेगा? रखेंगे तो ये कोचेस ही। क्या उस संस्था पे ये टोपे वाले का अगर अजगर मगरमच्छ का एक जो जेल में बैठ के सारे पत्ते, जैसे वो कठपुतली का नाच होता है तो एक आदमी ऊपर जो कि दिखाई नहीं देता परंतु वो कठपुतलियों को नचाता है ना, ऐसे छत्रसाल के इन कठपुतलियों को नचाया जा रहा है। तो आज से दो महीने बाद, तीन महीने बाद जब इस संस्था को दोबारा चालू करेंगे तो फिर इन्हीं दोनों की गंदगी वापस उस संस्था में नहीं भर जाएगी, इसकी क्या गारंटी है? जो वहां पे कोचेस बेचारे आजकल व्यवस्था देख रहे थे उनके पास अथॉरिटी नाम की चीज ही नहीं है, क्योंकि ये दोनों जो है अजगर मगरमच्छ, ये अथॉरिटी होने नहीं देंगे, खुद काम करेंगे नहीं करने देंगे। एक तो जेल में बंद है, दूसरे के बस का नहीं है रोजाना, जो वहां बैठे हैं उनको अथॉरिटी देंगे नहीं, उनको हमेशा डिस्टर्ब करने के लिए पच्चीस तीस चालीस गुंडा एलिमेंट वहां हमेशा जमे रहेंगे जिन्होंने पहलवानी नहीं। तो भैया एक हिंदुस्तान के सबसे अच्छे सेंटर का सत्यानाश हो रहा है, हो गया है। आज तक की वर्ल्ड की सबसे पुअरेस्ट परफॉर्मेंस आई है वर्ल्ड लेवल पे इंडियन रेसलिंग की, जहां अब तक एक भी पुरुष पहलवान ने ओलंपिक के लिए कोटा हासिल नहीं किया है और संभावना भी बहुत कम है। अभी ये नौ तारीख को जो जा रही है टीम, नौ मई को, उसमें भी एक वजन में चालीस चालीस एंट्री आई बताई। ऐसे में ये क्या कर पाएंगे हमारे पहलवान, ये तो सोचने वाली बात है। तो और मैं, मैं आपको बताऊं ना, लोग कहते हैं ना कि इंडिया का नहीं जी, छत्रसाल स्टेडियम वर्ल्ड का सबसे अच्छा और सबसे बड़ा सेंटर माना जाता है। पूरे वर्ल्ड में ऐसा कोई सेंटर नहीं जहां इतने सारे बच्चे एक साथ रह के प्रैक्टिस करते हो, पहलवानी करते हो, और जिन्होंने वर्ल्ड क्लास रिजल्ट दिए हो। उस संस्था का सत्यानाश, बेड़ा गर्क, बिल्कुल तहस नहस कर दी वो संस्था इन दोनों ससुर दामाद ने। और ईब भी पेंडा नहीं छोड़ के राजी।
अगर यो, ये जो ये जो मौका था ना, अगर ये FIR हो जाती कल, तो गुंडा एलिमेंट को एक सबक मिलता कि नहीं भाई गुंडागर्दी करेंगे तो बच नहीं पाएंगे। और जब खुद ही जो अपने आप को संस्था का मालिक समझता है, जब वही गुंडों को बचा रहा है तो कैसे संस्था सुधर जाएगी। कल जब मुझे ये खबर मिली ना कि भाई डिप्टी डायरेक्टर ने अखाड़ा खाली करा दिया और ताले लगा दिए, सील कर दिया, मैंने कहा ये मौका है कि हिंदुस्तान के हर अखाड़े को एक बार, जो रेजिडेंशियल अखाड़ा है, ये मौका पड़ा है, सारे कति एक बार ने बोले सारे ठावरे अपने गुदड़े अपने घर चलो, दस दिन की छुट्टी डिक्लेयर करो और दस दिन बाद वो ही आएगा जिसको हम अलाउ करेंगे। हर संस्था में, हर अखाड़े में, हर रेजिडेंशियल अखाड़े में ऐसे दो चार दस बीस निकम्मे नकारा आवारा क्रिमिनल पड़े हैं। हर अखाड़े में, पूरी कुश्ती में आमूल चूल सफाई की जरूरत है। नहीं तो आज आप मेरी इस बात को ध्यान रखना, अगले चार पांच साल अगर ये ड्रेस्टिक स्टेप नहीं लिया तो अगले पांच साल हिंदुस्तान कुश्ती में ओलंपिक और वर्ल्ड चैंपियनशिप की तो छोड़ दो, एशियन चैंपियनशिप और ऐसे छोटे टूर्नामेंट्स में भी एक ब्रॉन्ज के लिए तरस जाएगा, जो हालात चल रहे हैं इंडियन रेसलिंग के। अगर सारी की सारी इंडियन रेसलिंग कम्युनिटी इकट्ठे होके इस पे विचार नहीं करेगी और कुछ एक्शन नहीं लेगी तो भारतीय पहलवानी, मैं कल मेरी एक बहुत पुराने सीनियर अर्जुन अवार्डी पहलवान जी थे और कोच हैं, उनसे बात हो रही थी। उन्होंने बोला भाई एक बार हमारे जमाने में उन्नीस सौ नब्बे में भी कुश्ती इतनी बदनाम हो गई थी, जब कुश्ती में गुंडा एलिमेंट को हमारे जो पहलवान थे वो गुंडागर्दी में पड़ गए थे। ये बात है उन्नीस सौ अट्ठासी, नवासी, नब्बे, इक्यानवे, बानवे, इस पांच साल की। और कुश्ती बहुत बदनाम हो गई थी। जितनी बदनामी तब हुई थी ना, उसकी सौ गुनी बदनामी आज है कुश्ती की, सौ गुना ज्यादा बदनाम कर दिया आज हमने कुश्ती को, सौ गुना ज्यादा गंदगी हो चुकी है आज कुश्ती में। और सबसे बड़ी विडंबना है कि जो हमारे सबसे जिम्मेदार लोग थे ना, सबसे बड़े स्टार, सुपरस्टार थे जो, उन्होंने इस बार कुश्ती के साथ धोखा किया। पिछली बार जब अट्ठासी, नवासी, नब्बे, इक्यानवे, बानवे में जब कुश्ती बदनाम हुई थी ना, तो निकम्मे, नाकारा, बेकार लोगों की के कारण हुई थी। जो क्रिमिनल एलिमेंट था, उनकी वजह से कुश्ती बदनाम हुई थी। आज कुश्ती हमारे सुपरस्टार्स की वजह से बदनाम हो रही, उनकी गलतियों से बदनाम हो रही, उनकी वजह से कुश्ती का आज जो है ना रसातल में चली गई। पूरी कुश्ती में आमूल चूल परिवर्तन की, साफ सफाई की जरूरत है। और समस्या यह है कि जहां पे वाकई बोलना चाहिए, जब ये पीछे जब ये आंदोलन चल रहा था तो ये सारे कोचेस पहलवान इकट्ठे होके कुश्ती संघ पे कब्जा करने की रणनीतियां जब बनाया करते थे, षड्यंत्र किया करते थे, तो एक एक दिन में सौ सौ डेढ़ डेढ़ सौ इकट्ठे होया करते थे, है ना। हरियाणा के अखाड़ों में मीटिंगें होती थी। अब क्यों नहीं कर रहे भाई मीटिंग कि जी ये क्या हो रहा है पहलवानी में, इसका कुछ सुधार कर लिया, इसको कैसे, इस स्थिति से कैसे बाहर निकला जाए, इस पे विचार विमर्श करने के लिए कब बुलाओगे मीटिंग भाई? कहावत है ना, जब रोम जल रहा था तो नीरो बंसरी बजा रहा था। अब जब वाकई मीटिंग की जरूरत है तो कहां बैठे हैं सारे उस्ताद, खलीफे, कोचेस, बड़े पहलवान, सीनियर लोग, खाप लीडर्स, क्यों नहीं बोलते? जब मौका है बोलने का, अगर नहीं बोलोगे तो आने वाली संततियां खराब होंगी, कुश्ती खराब होगी। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद, thank you very much.